So hey guys welcome back to another video and आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं वन प्लस के अपकमिंग फ्लैगशिप स्मार्टफोन के बारे में, जिसका नाम होगा OnePlus 10T 5G। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि वन प्लस ने last time OnePlus 8T smartphone को लॉन्च किया था और उसके बाद OnePlus 9T smartphone देखने को नहीं मिला, लेकिन अब यहाँ पर वन प्लस ने ऑफिशियली OnePlus 10T को कंफर्म कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन तीन अगस्त को लॉन्च होने वाला है और यहाँ पे इसकी काफी सारी स्पेक्स एंड इवन इसका First Look भी सामने आ चुका है। तो आज इस वाली वीडियो के अंदर OnePlus 10T की स्पेसिफिकेशन और प्राइस के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम ऐसे ही टेक वीडियो आपको फ्यूचर्स में दे सके। तो अगर सबसे पहले लुक और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का डिज़ाइन देखने को मिलेगा। एंड पहली नज़र में आप बता सकते हो कि इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी हद तक ही OnePlus 10 pro से इंस्पायर्ड है। और बैक के साइड में आपको वही ट्रिपल कैमरा लेंसेज देखने को मिलेगा, एक LED flash light square type camera housing के अंदर जो कि साइड के फ्रेम के अंदर मर्ज हो जाती है। और वहीं पीछे साइड आपको ग्लास बैक देखने को मिल जाएगा। तो डिज़ाइन इस फोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिलने वाला है। डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक Samsung E four ten bit वाली एक फ्लूइड ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि F H D plus resolution के साथ आएगा, जहाँ पर डिस्प्ले का साइज 6.7 इंचेस का होगा, जिसके अंदर आपको हमेशा की तरह 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। और इसी के साथ इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और एच डी टेन प्लस का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो overall display wise clear smartphone होने वाला है। वहीं फ्रंट साइड में आपको एक सिंगल पंच होल जो कि टॉप सेंटर में होगा, जिसके अंदर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। चलिए और बात कर लेते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो इसके रियर साइड में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का होगा विथ OIS के साथ, जिसमें Sony I M X seven double six sensor देखने को मिलने वाला है, प्लस 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and 2 megapixel का मैक्रो सेंसर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो इसमें आपको मिलने वाला है Snapdragon 8 plus Gen 1 वाला पावरफुल 5G चिपसेट, जो कि क्वालकॉम का अब तक का सबसे पावरफुल और लेटेस्ट चिपसेट है, जो अपने आप में ही काफी अच्छा प्रोसेसर और काफी कमाल की परफॉर्मेंस दे देगा। एंड रैम स्टोरेज यहाँ पर आपको सिक्सटीन जीबी तक का रैम और अप टू two fifty six GB तक का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। L P D D R five RAM और स्टोरेज टाइप के लिए U F S three point one का सपोर्ट मिलने वाला है। एंड इस डिवाइस में आपका गेमिंग एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल तक का होगा और ये out of the box Android twelve के साथ ऑक्सीजन ओ एस 12.1 पर रन करेगा। तो परफॉर्मेंस वाइज काफी तगड़ा स्मार्टफोन रहेगा। बाकी बैटरी और चार्जिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर चार हज़ार आठ सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी और इसको चार्ज करने के लिए 150 वाट के सुपर फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलने वाला है। फाइनली बात करते हैं इसके Launch Date और प्राइस की, तो ये स्मार्टफोन 3 अगस्त को लॉन्च होने वाला है और दोस्तों इसकी बेस वेरिएंट की प्राइस लगभग 45,000 से लेकर 50,000 के आसपास रहेगी। और वैसे आपकी क्या राय है इस स्मार्टफोन को लेकर कमेंट बताइएगा जरूर, और ये भी बताइएगा कि आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हो और ये स्मार्टफोन I Q ninety को काफी कड़ी टक्कर देगा। इसके अलावा अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो। बस इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। I hope video पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।